हाय फ्रेंड्स, मैं हूं माने, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। 1995 में जब बैड बॉयज पहली बार आई थी तो काफी बड़ा प्रेशर क्रिएट हो गया था, पीयर प्रेशर स्कूल के अंदर कि भैया अगर आपने बड़ी कॉप कॉमेडी मूवी नहीं देखी है, क्या एक्शन सीक्वेंसेस है, क्या तरीके के डायलॉग्स बोलते हैं, तो आप मतलब लेफ्ट आउट हो अपने ग्रुप में से, आपको कोई ज़्यादा पूछता नहीं था। लेकिन अगर आपने ये देख ली है तो मतलब आप इन थिंग हो बिल्कुल ही। तो क्या आज अगर आप bad boys 4 ride or die देखते हो तो इन थिंग हो जाओगे। आ, बात करते हैं, बरिंग करेंगे माइक की यानी कि Will Smith की, और फिर मार्कस की यानी कि Martin Lawrence, जो कि यहाँ पर बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर आ, मतलब कभी कभी आपको कहीं ना कहीं Will Smith की एनर्जी भी और कहीं ना कहीं एक्टिंग भी ओके लगेगी, because he is known for that kind of an act. But Martin Lawrence थोड़े से एजड जरूर लग रहे हैं अपनी उम्र के हिसाब से, और वो सेलिब्रेटेड भी है मूवी में, आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त इंसान है। तो ये मूवी जब आपको देखने का है ना तो जस्ट फॉर फन के मूड के अंदर ही देखना है, कंटिन्यूटी वंटिन्यूटी के भाड़ के अंदर वो सब चीज़ें आपको नहीं देखनी है। यहाँ पर उनको करप्शन जो है विद इन द सिस्टम वो फाइट करना है, और उनके जो कैप्टन साहब हैं वो कैसे एक्यूज हो गए हैं एक ड्रग कार्टेल के चक्कर के अंदर, ये सब चीज़ें आपको फिगर आउट करनी है। ज़्यादा बड़ा कोई मैटर नहीं है, लेकिन मैटर ये है कि दो घंटे के अंदर आपको बहुत ज़्यादा डिशुम डिशुम से लेके मतलब कॉमेडी से लेके और how they're making fun of themselves, क्योंकि एज हो रही है ना अब इनकी, तो इनको हाई ब्लड प्रेशर और बीपी सीपी भी हो रहा है, तो किस तरीके से ये उसको टैकल करते हैं, इनका इक्वेशन, इनकी बैंटर, एक्शन सीक्वेंसेस के साथ कहीं भी घुसता हुआ <laughs> कैमरा जो कहीं भी जा सकता है, और मार्टिन लूथर के जोक्स I would say जो ज़्यादातर लैंड करे हैं ढंग से, Uh, क्योंकि वो कुछ कुछ तो uh, अपनी बीमारी को लेके हैं, कुछ वो कहता है कि जी मैं मर ही नहीं सकता, मैं अमर आदमी हूँ। कभी कभी वो वो रेशियल जोक्स भी काफ़ी सारे जो हम ज़्यादा रिलेट नहीं करेंगे, बट जिन्होंने अंग्रेजी मूवियाँ बहुत देखी हैं वहाँ पर आपको पता है कि वहाँ पर रेशियल चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा है, सिर्फ ऐसा नहीं कि हिंदुस्तान में छुआछूत और ये सब चीज़ें होता है। uh, बाकी जो जोक्स हैं fifty percent of time land नहीं करते, लेकिन जहाँ लैंड नहीं कर रहे होते तो वहाँ पर जोक्स के साथ साथ में एक्शन चल रहा होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। प्लॉट जैसे मैंने बोला कि बहुत ज़्यादा कोई खास उम्मीदें आप रखने की कोशिश भी मत करना। Will Smith वो take most of the screen space, but जो सिग्निफिकेंट जिसे कहते हैं ना कि स्क्रीन की अथॉरिटी लेना, वो इस बारी uh, मेरे को लगता है मार्कस भैया ने कर दी, Martin Lawrence ने। uh, काफ़ी अमेजिंग तरीके के वो आर्टिस्ट रहे हैं और बहुत मज़ा आया उसको देखने के लिए। तो डायरेक्शन भी ठीक ठाक है, क्योंकि जिस तरीके से इसको यूटिलाइज़ किया गया दोनों को, इनके बैंटर को, जो जो डायलॉग्स दिए गए हैं उसमें एडिटर के साथ बैठ के एक शार्प कट्स निकालना, जहाँ पर एनर्जी लो हो रही है या फिर डायलॉग्स थोड़े से मर रहे हैं वहाँ पर मिक्स करना, एक्शन सीक्वेंसेस को जल्दी से ले आना, तो आपको थोड़ा डल मूवमेंट, थोड़े से मोमेंट्स जो होते हैं वो थोड़े कम होते हैं। बाकी एक्टर्स दोनों ही बहुत अच्छे हैं, तो दोनों ने अच्छा काम किया। हालांकि Martin Lawrence की जो तारीफ हो रही है कुछ ज़्यादा ही हो रही है और वो फॉर अ रीज़न हो रही है। दोनों के जो करियर हैं वो एक लल के बाद बाहर आ रहे हैं, आपको बताइए Martin Lawrence एक ज़माने में बहुत बड़े कॉमेडियन हुआ करते थे, अब नहीं है, लेकिन इसके बाद एक और रिकग्निशन मिलेगा। और इन्होंने तो झापड़ वापड़ मार दिया था Will Smith ने 2022 में, और उसके बाद से इनकी शायद पहली दूसरी पिक्चर ही है। एक और मूवी आई थी बीच में, थोड़ी सीरियस सी थी, बट ये वाली एक सिग्निफिकेंटली बड़े बजट की पिक्चर है जो मेरे ख्याल से उन्होंने एक्टिंग भी ठीक ठाक करी है। तो आपका सही तरीके से टाइम पास करा देगी, ज़्यादा लोड लेके जाना नहीं, विजुअल देखोगे मस्त हो जाओगे एकदम। अगर कोशिश करो कि जो इनकी ओरिजिनल जो वॉइस है उसके अंदर देखो, इंग्लिश के अंदर देखो, आपको जोक्स की रेलेवेंस भी ज़्यादा समझ में आएगी। मुझे पता नहीं है हिंदी में कैसे लैंड करेंगे इस तरीके के जोक्स हुए, मैंने हिंदी में नहीं इंग्लिश के अंदर देखा है। बाकी विजुअली पिक्चर सिनेमैटिकली बहुत ज़्यादा रिच लग रही है और ऐसा लग रहा है बहुत पैसा यहाँ पर मियामी के अंदर खर्च किया गया और लुटाया है एकदम उड़ती हुई के कारों के साथ और ब्लास्ट के साथ। मेरा मूवी जो भी स्कोर इसके लिए रहेगा three and half stars out of five. अगर इस स्टोरी के अंदर थोड़े से और ट्विस्ट एंड टर्न्स और कुछ ऐसे अन जैसे कहते हैं ना discovered personalities of these two element these two stars भी डालते तो एक और ज़्यादा कहते हैं इंट्रीग क्रिएट होता और जो नई ऑडियंस है इस फ्रेंचाइज के अंदर और जुड़ती। अभी तो लॉयलिस्ट हैं जो चौथा भी पार्ट देखेंगे, नई जनरेशन के लिए और ज़्यादा हुक होने के लिए आपको एक नया डायमेंशन ज़रूर देना था, जो कि मुझे प्रमोशन में भी ऑनेस्टली ज़्यादा नहीं दिखा था और मूवी के अंदर भी ज़्यादा नहीं दिखा। बाकी हम जल्दी मिलेंगे और रिव्यूज़ और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. आप लोग बहुत अच्छा वीडियो देखते हो, बहुत अच्छी तारीफें वारीफें कर देते हो, लेकिन लाइक करना या कमेंट करना या फिर सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, कर लेना। Bye bye.